C M पद के दावेदार नहीं हैं।
मैं मैं पहले भी कभी नहीं रहा, आज भी नहीं हूं, बाद में भी नहीं रहूंगा।
एमपी सीएम पद को लेकर घमासान मचा हुआ है। अभी तक ये तय नहीं हुआ है कि एमपी में सीएम कौन बनेगा, लेकिन इस बीच सीएम शिवराज का बयान आया है। सीएम शिवराज की माने तो वो सीएम पद के दावेदार नहीं हैं और वो केवल बीजेपी के साधारण कार्यकर्ता हैं।
सीएम पद के दावेदार नहीं हैं।
मैं मैं पहले भी कभी नहीं रहा, आज भी नहीं हूं, बाद में भी नहीं रहूंगा। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता एक बड़े मिशन को पूरा करने के लिए काम करते हैं, किसी पद के लिए नहीं। और उस मिशन के माध्यम से जो काम मिलता है उसको हम मेहनत ईमानदारी से करते हैं।
सीएम shivrajsinghchouhan ने इसके साथ ही छिंदवाड़ा में बीजेपी की असफलता पर भी खेद व्यक्त किया और बोले वो छिंदवाड़ा जाएंगे और वहां लोगों से बातचीत करेंगे।
अब यहां मैं कोई राजनीतिक बात नहीं करना चाहता। अपनी बहनों से मिलने आया हूं और बहन और बेटियों का कल्याण मेरी जिंदगी का मिशन है। अपनी बहनों के लिए हम लोग काम करते रहेंगे, ठीक है। किसी भी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूं समर्पित, और किसी पद के लिए कभी भी काम नहीं किया। काम किया तो एक बड़े मिशन को पूरा करने के लिए किया। पार्टी जो काम कहती है वो काम हम करते हैं। अब ये छोड़ो, अब अब यहां यहां नहीं करें, ऐसे मत करें। मैं दिल्ली नहीं जाऊंगा, मैं कल छिंदवाड़ा जाऊंगा, क्योंकि मुझे लोकसभा चुनाव की तैयारी अभी से करनी। कल मैं जा रहा हूं छिंदवाड़ा, जहां सारी सीटें हारे, वहां कार्यकर्ताओं से मिलूंगा।
आपको बता दें कि एमपी में सीएम पद को लेकर घमासान शुरू हो गया है। सीएम शिवराज हालांकि खुद को दावेदार तो नहीं बता रहे हैं, लेकिन माना जा रहा है कि वो ऐसे बयान देकर एमपी की सियासत में नई हवा जरूर दे रहे हैं। भोपाल से रवीश पाल सिंह की रिपोर्ट।